हेलो स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में गुप्तकालीन चित्रकला में अजंता के चित्रों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। देखिए स्टूडेंट्स, यह टॉपिक एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस टॉपिक में से एक दो क्वेश्चन आपको अवश्य ही एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इससे पहले वाले वीडियो में हमने बाघ गुफा के जो चित्र हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त की थी। दोनों वीडियोज़ को देखिएगा, कंपेयर कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं हम गुप्तकालीन चित्रकला में अजंता के चित्र। वासुदेवशरण अग्रवाल के शब्दों में गुप्त युग में चित्रकला अपनी पूर्णता को प्राप्त हो चुकी थी। गुप्तकाल के पूर्व चित्रकला के उदाहरण बहुत कम मिलते हैं। प्रारंभिक चित्र प्रागैतिहासिक युग की पर-, पर्वत गुफाओं की दीवारों पर प्राप्त होते हैं। कुछ गुहा-मंदिरों की दीवारों पर भी चित्रकारियां मिलती हैं। गुप्तकाल तक आते आते चित्रकारों ने अपनी कला को पर्याप्त रूप से विकसित कर लिया था। इस युग की चित्रकला के इतिहास प्रसिद्ध उदाहरण आधुनिक महाराष्ट्र प्रांत के औरंगाबाद जिले में स्थित अजंता तथा मध्य प्रदेश के ग्वालियर के समीप स्थित बाघ नामक पर्वत गुफाओं से प्राप्त होते हैं। तो देखिएगा, इनमें से कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं, अजंता गुफा कहाँ पे स्थित है, बाघ गुफा कहाँ पे स्थित है और ये किस काल से संबंधित है, ठीक है। और जो ये बाघ और अजंता गुफा के चित्र हैं, इनमें इनमें भी अजंता की गुफाओं के चित्र समस्त विश्व में प्रसिद्ध हैं, ठीक है। औरंगाबाद जिले में जलगाँव नामक रेलवे स्टेशन से लगभग 35 मील की दूरी पर फर्दापुर नामक एक गांव है। यहीं से 4 मील दक्षिण पश्चिम दिशा में अजंता स्थित है। यहाँ चट्टान को काटकर 29 गुफाएं बनाई गई हैं। इनमें 4 चैत्यगृह तथा शेष विहार गुफाएं थी। 1819 ईस्वी में मद्रास सेना के कुछ यूरोपीय सैनिकों ने इन गुफाओं को अचानक खोजना, खोज निकाला। 1824 ईस्वी में जनरल सर जेम्स अलेग्जेन्डर ने रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की पत्रिका में प्रथम बार इनका विवरण प्रकाशित कर संसार को अजंता के दुर्लभ चित्रों की जानकारी दी, ठीक है। अब देखिएगा अजंता के चित्रों के प्रमुख विषय कौन-कौन से हैं, वो देखिएगा। अजंता के चित्रों के 3 प्रमुख विषय हैं, अलंकरण, चित्रण और वर्णन, ठीक है। विविध फूल पत्तियों, वृक्षों तथा पशु आकृतियों से अलंकरण का काम किया गया है। ये इतने अधिक प्रकार के हैं कि किसी एक की पुनरावृत्ति नहीं हो पाई है, ठीक है। किन्नर, नाग, गरुड़, यक्ष, गंधर्व, अप्सरा आदि अलौकिक एवं पारलौकिक आकृतियों का उपयोग स्थान भरने के लिए किया गया है। अनेक बुद्धों एवं बोधिसत्वों का चित्रण भी हुआ है। बुद्ध के भौतिक जीवन से संबंधित घटनाओं का सुंदर ढंग से चित्रण हुआ है। पहली गुफा में पद्मपाणि अवलोकितेश्वर का दृश्य चित्रण कला के चरमोत्कर्ष का सूचक है।
तो पहली जो गुफा है उसमें पद्मपाणि अवलोकितेश्वर का चित्रण किया गया है। कहीं कहीं लोकपालों एवं राजा रानियों का भी चित्र मिलता है। जातक ग्रंथों से ली गई कथाएँ वर्णनात्मक दृश्यों के रूप में उत्कीर्ण हुई हैं। अब देखिएगा अजंता के चित्रों की विधियाँ कौन कौन सी थी? फ्रेस्को विधि और टेम्पेरा विधि। अब फ्रेस्को विधि क्या थी देखिएगा। प्रथम में गीले प्लास्टर पर चित्र बनाए जाते थे तथा चित्रकारी विशुद्ध रंगों द्वारा की जाती थी। टेम्पेरा में ये दूसरी विधि थी, इसमें सूखे प्लास्टर पर चित्र बनाए जाते थे तथा रंग के साथ अंडे की सफ़ेदी एवं सफ़ेदी या फिर चूना मिलाया जाता था। शंख चूर्णा, शिला चूर्णा, सित्ती मिश्री, गोबर, सफ़ेद मिट्टी, चोकर आदि को फेंटकर गाढ़ा लेप तैयार किया जाता था। ठीक है? अजंता में फ्रेस्को तथा टेम्पेरा दोनों ही विधियों से चित्र बनाए गए हैं। चित्र बनाने से पूर्व दीवार को भली भांति रगड़कर साफ़ करते थे तथा फिर उसके ऊपर लेप चढ़ाया जाता था। चित्र का खाका बनाने के लिए लाल खड़िया का प्रयोग किया जाता था। रंगों में लाल, पीला, नीला, काला तथा सफ़ेद रंग प्रयोग में लाए जाते थे। अजंता से पूर्व कहीं भी चित्रण में नीले रंग का प्रयोग नहीं मिलता, अर्थात अजंता में ही नीले रंग का प्रयोग सर्वप्रथम किया गया। लाल तथा पीले रंग का प्रयोग अधिक किया गया है। रंगों में अलौकिक चमक है जो अंधेरी रात में चाँद तारे की भांति चमकते हैं। विविध गुफाओं के चित्र। तो देखिएगा जो अजंता की गुफाएँ हैं उनके चित्रों के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। देखिएगा अजंता के गुफा चित्र बौद्ध धर्म से संबंधित है। कई बार क्वेश्चन आया हुआ है कि अजंता के गुफा चित्र कौन से धर्म से संबंधित हैं? बौद्ध धर्म से संबंधित। इनमें बुद्ध एवं तथा बोधिसत्वों का चित्रण मिलता है। बुद्ध के जीवन की विविध घटनाओं तथा जातक कथाओं के दृश्यों का अंकन बहुतायत से किया गया है। इनका विवरण इस प्रकार से है, देखिएगा। गुफा संख्या 16। तो जो गुफा संख्या 16 है उसके चित्र कैसे क्या हैं उनके बारे में देखिएगा। यहाँ चट्टान को काटकर 29 गुफाएँ बनाई गई थी। इनमें चार चैत्यगृह तथा शेष विहार गुफाएँ थी। कहाँ पे? अजंता में। और इन गुफाओं पर चित्रकारी की गई है। इन गुफाओं में जो गुफा संख्या 16 है उसका विवरण इस प्रकार से देखिएगा। इसकी चित्रकारी 500 ईस्वी से प्रारंभ होती है। यह गुफा सत्रहवीं गुफा के कुछ पूर्व की है। अजंता की सोलहवीं गुफा के चित्रों में मरणासन राजकुमारी नामक चित्र सर्वाधिक सुंदर एवं आकर्षक है। तो मरणासन राजकुमारी नामक चित्र कौन सी गुफा से संबंधित है? अजंता की गुफा संख्या 16 से। यह पति के विरह में मरती हुई राजकुमारी का चित्र है। उसके चारों ओर उसके परिवारजन शोकाकुल अवस्था में खड़े हैं। एक सेविका उसे सहारा देकर ऊपर उठाए हुए है तथा दूसरी पंखा हाल रही है। एक स्त्री अत्यंत आतुर होकर राजकुमारी का हाथ अपने हाथ में पकड़े हुए है। दूसरी ओर दो सेविकाएँ हाथ में कलश लिए खड़ी हैं। राजकुमारी का सिर गिर रहा है, आँखें बंद हैं तथा शरीर का अंग प्रत्यंग पीड़ा से करा रहा है।
समीप खड़े परिजनों के मुखमंडल पर दुख का भाव अंकित है। सोलहवीं गुफा के एक चित्र में बुद्ध का महाभिनिष्क्रमण का चित्रांकन भी है, जिसमें वे अपनी पत्नी, पुत्र तथा परिचायिकाओं को छोड़कर जाते हुए दिखाए गए हैं। उनकी वैराग्य भावना दर्शनीय है। कुछ चित्र बुद्ध के जीवन से संबंधित हैं, जिनमें सुजाता का खीर अर्पण, माया का स्वपन दर्शन आदि का अंकन कुशलतापूर्वक किया गया है। बाईं दीवार पर उन चार घटनाओं का अंकन है जिन्हें देखकर बुद्ध के मन में वैराग्य उत्पन्न हुआ था। बुद्ध जन्म तथा उनके साथ पग चढ़ने की कथा को कमल के साथ फूलों के प्रतीक के माध्यम से चित्रित किया गया है। बुद्ध की पाठशाला का भी एक दृश्यांकन है जिसमें क्रीड़ारत बालकों को दिखाया गया है। ठीक है, ये तो थी गुफा संख्या सोलह। अब देखिएगा गुफा संख्या सत्रह है। इन गुफाओं में गुफा संख्या सत्रह का विवरण इस प्रकार से है। इन गुफा कौन सी गुफा? अजंता की गुफाएँ, ठीक है। सत्रहवीं गुफा के चित्र विविध प्रकार के हैं, इसे चित्रशाला कहा गया है। तो अजंता के गुफाओं में कौन से आ, कौन सी गुफा के चित्रों को चित्रशाला कहा गया है? गुफा संख्या सत्रह के चित्रों को क्या कहा गया है? चित्रशाला, ठीक है। यह अधिकतर बुद्ध के जन्म, जीवन, महाभिनिष्क्रमण तथा महापरिनिर्वाण की घटनाओं से संबंधित हैं। समस्त चित्रों में माता और शिशु नामक चित्र आकर्षक हैं, जिसमें संभवतः बुद्ध की पत्नी अपने पुत्र को उन्हें समर्पित कर रही है। असीम श्रद्धा एवं भक्तिपूर्वक माता तथा पुत्र दोनों एकटक रूप से बुद्ध को देख रहे हैं। कौन सी कौन सी गुफा है? गुफा संख्या सत्रह है। इस चित्र को देखने से सहानुभूति एवं करुणा टपकती है। हैवेल महोदय ने जो इस चित्र को जावा के बोरोबुदुर से प्राप्त बौद्ध कला की सम, समकक्षता में रखना पसंद किया है। बुद्ध के जीवन से संबंध रखने वाले चित्रों में उनके महाभिनिष्क्रमण का एक चित्र अत्यंत सजीवता के साथ उत्कीर्ण किया गया है। इसमें युवक सिद्धार्थ के सिर पर मुकुट है तथा शरीर सुडौल है, आंखों से अहिंसा, शांति एवं वैराग्य टपक रहा है। मुख मुद्रा गंभीर एवं सांसारिकता से उदासीन प्रतीत होती है। निवेदिता के शब्दों में यह चित्र शायद बुद्ध का महानतम कलात्मक प्रदर्शन है जिसे संसार ने कभी देखा है। ऐसी कल्पना कठिनता से दोबारा उत्पन्न हो सकती है। ये निवेदिता के कहे हुए शब्द हैं। एक अन्य चित्र में कोई सम्राट एक सुनहले हंस से बातें करता हुआ चित्रित किया गया है। निवेदिता के विचार में इस चित्र से बढ़कर विश्व में कोई दूसरा चित्र नहीं हो सकता। इसी गुफा में आकाश में विचरण करते हुए गंधर्व राज को अप्सराओं तथा परिचायकों के साथ चित्रित किया गया है। अन्य चित्रों में काले मृग, हाथी एवं सिंह के शिकार के दृश्यों का अंकन कुशलता के साथ किया गया है। अजंता की गुफाओं में जातक कथाओं से लिए गए दृश्यों का भी बहुविध अंकन प्राप्त होता है। जातक कथाएँ सबसे अधिक सत्रहवीं गुफा में चित्रित की गई हैं। महाकपि जातक, हंस जातक, हस्ती जातक, छंदंत जातक, महासुतसोम जातक, साम के साथ साथ उनके पूर्व जन्मों से संबंध रखने वाली कथाओं का भी पूर्ण चित्रण प्राप्त होता है। ठीक है, अब आते हैं नवी दसवीं गुफाओं के चित्र। अजंता की गुफाओं में गुफा संख्या नौ और दस के चित्रों का विवरण इस प्रकार से है, देखिएगा। नवी तथा दसवीं गुफाओं के चित्र सबसे प्राचीन हैं। तो ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है। अजंता की गुफाओं में सबसे प्राचीन चित्र कौन सी गुफाओं के वो हैं आपके? नवी तथा दसवीं गुफाओं के चित्र सबसे प्राचीन हैं। उनका समय प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व निर्धारित किया जाता है। नवी गुफा के चित्रों में एक विशेष प्रकार के शिरोवस्त्र या पगड़ी धारण किए हुए पुरुषों का चित्र है। इनके गले में मोटी मोटी मालाएँ हैं जिनमें धातु खंड पहनाए गए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, वीडियो को आप बार बार देखेंगे तो आपको ये विवरण याद होंगे, क्योंकि कई बार पूछ लेते हैं, लाइनें दे देते हैं, फिर पूछते हैं कि ये किससे संबंधित है, ठीक है। कानों में बड़े बड़े कर्ण फूल जैसे आभूषण, हाथों में मोटे कड़े, कमर में विशेष प्रकार के कमरबंद हैं जिन्हें करघनी भी कहा जाता है। इसी प्रकार के शिरोभाग तथा आभूषण भरहुत एवं सांची की मूर्तियों में दिखाई देते हैं। प्रवेश द्वार के पास एक शिलालेख है तथा इसी के पास एक राजकीय जुलूस का चित्र बनाया गया है। इसमें राजा रानी तथा बहुत से स्त्री पुरुषों को दिखाया गया है। जुलूस का एक तोरण द्वार से होकर स्तूप तक जाता है, जहां राजा स्तूप की पूजा करता है। हाथी सूंड उठाकर स्तूप को प्रणाम करते हुए दिखाया गया है। स्तूप पूजा का यह दृश्य अत्यधिक सुंदर है। दसवीं गुफा में साम जातक एवं छदंत जातक से ली गई कथाएं अंकित हैं। हाथियों को विविध प्रकार से क्रीड़ा करते हुए सुंदर सुंदरता से चित्रित किया गया है। आम, गुल्लर, बरगद जैसे वृक्षों का भी चित्रण है। छदंत जातक की कथा को भी अत्यंत कुशलतापूर्वक चित्रित किया गया है। गुफा के स्तंभों पर बुद्ध की अनेक आकृतियां बनाई गई हैं। इन चित्रों पर <clears throat> गंधार शैली का प्रभाव दिखाई देता है। इन चित्रों का अलंकरण अत्यंत विस्तृत है। <coughs> सॉरी। यहाँ चित्रण विधान सामान्य स्तर का प्रतीत होता है। चित्रों की पृष्ठभूमि में वृक्षों का अंकन विशेष रूप से किया गया है। नवीं दसवीं गुफाओं के चित्रण भारतीय चित्रकला के प्राचीनतम नमूने हैं। इनके, इसके बाद लगभग 300 वर्षों तक चित्रण कला का अभाव है। तारानाथ का विचार है कि गुप्तकाल में बिम्बिसार नामक कलाकार के नेतृत्व में स्थापत्य तथा चित्रकला का पुनरुद्धार हुआ। इसे कला की मध्य देशीय शैली भी कहा जाता है। पहली दूसरी गुफाओं के चित्र। इन गुफाओं में गुफा संख्या पहली दूसरी गुफाओं के चित्रों का विवरण निम्नलिखित है। पहली दूसरी गुफाओं के चित्रों में सबसे सुंदर चित्र फारस देश राजदूत का है, जो चालुक्य नरेश पुलकेशिन द्वितीय के दरबार में आया था। इस चित्र में पुलकेशिन को दूत का स्वागत करते हुए दिखाया गया है। इसमें राजा दक्षिणी परंपरा के अनुरूप अधोवस्त्र पहने हुए हैं तथा राजदूत को ईरानी टोपी, जामा तथा चुस्त पायजामा पहने हुए चित्रित किया गया है। राजदूत की दाढ़ी भी ईरानी ढंग की है। पहली गुफा के चित्र देखिएगा। पहली गुफा में ही बोधिसत्व पद्मपाणि अवलोकितेश्वर का एक सुंदर चित्रण किया गया है, जिन्हें दाएँ हाथ में नील कलम नील कमल लिए हुए दिखा, कुछ टेढ़ी मुद्रा में खड़ा दिखाया गया है। बोधिसत्व की मुख मुद्रा विश्व करुणा से परिपूर्ण एवं आध्यात्मिक विचारों में लीन है। आँखों में सुख दुख का भाव समान रूप से जाग रहा है। तीन शिखरों वाले मौली एवं गले में मोतियों की माला का प्रदर्शन चित्रकार ने अत्यंत सूक्ष्मता एवं कुशलता पूर्वक किया है। इस चित्र को हम एशियाई चित्रकला की पराकाष्ठा कह सकते हैं। इस चित्र के बगल में एक नारी की आकृति बनी है, जिसे काली राजकुमारी कहा गया है। पहली गुफा की ही एक भित्ति पर 12 फुट ऊँचा तथा 8 फुट लंबा बुद्ध का मार विजय अर्थात कामदेव का चित्र उत्कीर्ण मिलता है। बुद्ध तपस्या में लीन हैं, जिन्हें कामदेव कई कन्याओं के साथ रिझाने का प्रयास कर रहे हैं। यह चित्र भी अत्यंत आकर्षक है। इसी गुफा में एक मधुपाई दंपति का चित्रण है। इसमें प्रेमी अपने हाथ से प्रेमिका को मधुपात्र दे, देते हुए दिखाया गया है। अब आते हैं दूसरी गुफा के चित्र। तो अजंता की जो दूसरी गुफा है उसके चित्रों की चित्रकारियाँ अत्यंत आकर्षक एवं प्रभाव उत्पादक हैं। बाईं ओर चित्रों की एक श्रृंखला है जिसमें सबसे पहले किसी राजप्रसाद का चित्रण है। संभवतः है यह बुद्ध की माता मायादेवी का शयन कक्ष है। इसके आगे बोधिसत्व का चित्रण है जिनके सिंहासन के दोनों ओर मकर की आकृतियाँ हैं। उनके हाथ धर्म चक्र प्रवर्तन मुद्रा में हैं। एक अन्य दृश्य में शुद्धोधन तथा माया देवी दिखाए गए हैं। साथ में परिचारिकाएँ भी चित्रित हैं। सामने दो ज्योतिषी तथा दाईं ओर एक स्तंभ के सहारे टिकी हुई एक सुसज्जित नारी का चित्रण है। इसके आगे सिद्धार्थ के जन्म की अलौकिक कथा चित्रित की गई है। बाईं ओर विदुर पंडित जातक की कथा चित्रित है, जिसमें हाथी पर सवार विदुर पंडित धीरे धीरे आगे बढ़ते हुए जान पड़ते हैं। इस प्रकार समग्र रूप में अजंता की चित्रकला प्रशंसनीय है। रेखाओं की निश्चितता तथा सूक्ष्मता, रंगों की चमक, प्रफुल्ल भाव तथा स्पंदमान जीवन के साथ अभिव्यक्ति की प्रचुरता आदि ने मिलकर अजंता की चित्रकला को सदा के लिए सर्वश्रेष्ठ बना दिया है। निश्चय ही यह भारतीय चित्रकला के चरमोत्कर्ष को द्योतित करती है। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने अजंता के चित्रों के बारे में जानकारी प्राप्त की और आगे भी हम आपको इसी प्रकार से और भी जानकारी देंगे इतिहास विषय से संबंधित। तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।